ध्यान दीजिएगा, बोल रहे हैं पी क्यू आर साझेदारी में एक व्यापार आरंभ करते हैं, यदि उनके निवेशों का अनुपात six is to eight is to nine तथा निवेश की गई पूंजी के समय का अनुपात eight is to six is to five है तो पी क्यू आर के लाभ का अनुपात ज्ञात करिए। देखिए निवेश किए हैं किसी रेशियो में और किसी किसी रेशियो में क्या किए हैं, टाइम दिए हैं। निवेश और टाइम का रेशियो दिया हुआ है तो प्रॉफिट का रेशियो आप बता सकते हैं। क्या है, जब साझेदारी पार्टनरशिप होती है तो लाभ बढ़ता है क्या, निवेश इनटू टाइम के रेशियो में, यही तो बचता है, कुछ करने की जरूरत नहीं है। जो इनकी पूंजी है, निवेश किया गया है, इनका रुपए का जो रेशियो है, ध्यान दीजिएगा ये रेशियो क्या है बताएं आप सभी स्टूडेंट, पी क्यू आर है, पी क्यू आर तीन लोग हैं, ध्यान दीजिएगा, इनके निवेश किए गए जो रुपए है ये six is to six is to eight is to nine के रेशियो में, और जो यहाँ पे टाइम जो समय का रेशियो है, ध्यान दीजिएगा कितने समय के लिए ये निवेश किए हैं, समय का जो अनुपात है वो है eight is to six is to five, ध्यान दीजिएगा ये है, यही तो कह रहा है। अब आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, हम लोगों से पूछ क्या रहा है, लाभ का रेशियो पूछ रहा है, तो ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, जो लाभ का अनुपात होता है वो क्या होता है, निवेश की गई रुपए इंटू समय का रेशियो, यही होता है। यानी छह अट्ठे अड़तालीस, आठ छके अड़तालीस, नौ पच्चे पैंतालीस, इस रेशियो में क्या होगा, पैसे बटेगा, जो लाभ होगा इस रेशियो में बटेगा। वेरी गुड, बहुत अच्छे मैक्सिमम स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। तो देखिए छोटा कर लीजिए आप इसको, छोटा कर सकते हैं तीन से, सोलह तीन अड़तालीस, तीन से सोलह तीन अड़तालीस, तीन से पंद्रह तीन पैंतालीस, ठीक है। जो लाभ का रेशियो होगा होगा सोलह अनुपात सोलह अनुपात पंद्रह, किस ऑप्शन में है देखिएगा, सोलह सोलह पंद्रह, option number D, very good, बहुत अच्छे, जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, सारे स्टूडेंट सही है, समझ में सभी को आ गया है, ठीक है, समझ में सभी को आ गया है, बताएं समझ में आ गया है तो यस सर कमेंट करिए सारे स्टूडेंट, सभी के आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर डी। समझ में आ गया है तो आज की क्लास को आप सभी स्टूडेंट लाइक जरूर कर दीजिए, और अगर अभी तक आप लोग आज की क्लास को शेयर नहीं किए हैं तो आप सभी स्टूडेंट शेयर भी कर दीजिए, और जितने भी नए स्टूडेंट हैं चैनल पे, आप सभी स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जुड़ जाइए और डेली क्लास को ज्वाइन करिए, मन लगा के पढ़िए। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, कुछ भी अगर आपको हमसे पूछना है तो आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे sscmaker सर्च करके आप सभी स्टूडेंट फॉलो कर लीजिए। चलिए तो आप सभी स्टूडेंट एक साथ कमेंट करके ये बताइए आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी और कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किए हैं। सारे स्टूडेंट एक बार कमेंट करके बताइए आज की क्लास।